संदीप दा याज पूर्ण कासर वडवली बेल्ट मदिल आट टीम उदेचा रात्री मदे खेताना अपलाला देसिल माक्चा माच्चा वीजेयाचा शिल्पकार पंकश गोंधे अनि तेचा जोडीन सलामीला मैदाना वर्थी दाखल जाला नंदु पाडिल विश्रो अल्द बस बोद टीम शो दो गुड गेम एका बाजुला अमल भुईर अनि जरापन पाहिला प्रिटे जोशी ता बरोबरीन जरापन पाहिला तो नुकत जन अतिशे दमदा बाडिंगेली अनि यास परदेदला पहिला ख्याडू ठरला चन चार बॉल चार शटकार म माच मदे देखिल तसच कही चीत्र मनाशी बागुन प्रेक्षक या मैदनावर्दी सजसालत विश्वनाद जाधाव ने कीच अना मी इन्वाइट करतो याईचे विश्व अपला शुबसनमान एस परदेशा माध्यमादन होल धानी वरून अपन आला टेनिस बॉल आज धानिव सरक्या एक छोटेशा गावातुन शार्जा इंट्रनेशल स्टेडियम परिंद पोचली अने एक मुठ्या टीमचा विनर्श सरक्या एक जग्जे त्या संगाचा तो एक पाड तम विश्वनाचा दोचा सनमान एस परदेशा माध्यमादन होल तर अमी इचा अपन वास्पिडा वर्दी अपला शुबसनमान एस परदेशा माध्यमादन नरे स्पोट्स इदे करता है पहले शटक है उन यावी रन्नीती अपलाला वेगी पाहला म्याली पहला माच मदे अमुल भूईर ना पहले शटक तागला तना खर्चकेला पावपले मदे वीश त्यमें अता अरुन पार्चाला इन्वाइट केला बॉलिंग ट्रैक वर्दी टेनिस बॉल क्रिकेट जग म मदे दिखिल में उल्ले केला या घुटबंदर ठाने परिसरा तील कासार वडवली बालकुम वागबिल या अशक आई टीम सेथ जा कदी ही मैदाना वर्दी काही करूशकता अनि या टीम चा एक दमदर ख्याम है आस टेनिस बॉल क्रिकेट जगता मदे एक मोटा फैन फॉल दोन बलाड टीम मदे कालची रात्र भिवंडी न गाजवली असटी केवनी परवाची रात्र भिवंडी गावदेवी अंजूर न गाजवली अनि ता अधी विशाल 11 मीरा रोड वालकम विशू अपला हार्दीक स्वागता एकका हाधी मैच जिंगुंदे नेजी ताकद हा क्या अडू ठेवतो अनि आज मात्र अहा बालकूम चा मी मनेल भाग्या चांगल होता की विकेट बरपू लवकर मी आली अनि ओवा ब्रेक मदे अपला कड़े वे अपन सन्मान करूयात विश्मना जादवचा अनि हा सन्मान केला जाल संजे पाटिल एन जा शुभास संजे पाटिल देखिल विश्मना जादव सारका जे घातक बास मना अरे स्पोट कासार वडवली जा अनि तेचा शुभास अपन विश्मना जादव चाह सन्मान इदेख करूतो है हाडलक विश्व काही अरकत नहीं है बस्ट अपलक फॉर नेक्स माच लोगरास बेटू भीवंडी भरोडी मारे अनि बाली ट्रोफी उद्या नकीस तोखे एताना दिसल वावसा एक विनस मतना अल्डबस्त पहलास बॉल बाउंडी लाइन चा बाहर केला अनि नंदु पाडिल न इदे केली या सुरुवात चाहुगारन माक्षा माच मते देखील अतिशे चांगली सुरुवात केली योथी पंकश गोंधे नंदु पाडिल ना आड़ बॉल मदे 31 कराई चाहुथ यानी 32 बनावल यानी माच संपावल योथी हमचे कमेंटरी बॉक्स में पाधा अनि हमचे अगधी बाजूला अमचे गुणलेखक तुमाला पहला में इधात अक्षे कारखानीस अनि सद्या धावेंचा कारखान अनी मशीन तेंचा हाधा मद है पाईचे त्या मशीनी वर्धी किती रनेतिल पहला बॉल चाहुगार अनि दूसरा बॉल दबाव बॉलर वर्धी वाइट बॉल एक्स्ट अनि हमचे पूर्ण साइपरीत लाइव चे ओफिशल टीम मेंबर यस परदेला मध्या उन्च चानी उन्च नीताना अनि सद्या वागभी आनी बागों मध्या मैच अमचे ठाने बेल्ध पूर्णा उनलाइन जोडले बैक टुद बॉलर ड्राइव करता साना बॉलर बैक ड मेड़ान लाफ फोल्ड ये उन अमोल छिन्डूला फिल्ड करतो है मतला जाते ना कि शिती जाच शोताद निगालेला अभा देखिल अपोब रुंदावज जात्या या दोनी टीम तशाच काहिया जा नेमीज घरातू निगलान अंदर एक शिती एक धेया एक लक्षम अना म देखिए उन उतर दा दनी त्या दोन टीम मदे मंजा अपन मनुष्यक तो है क्लैश ऑफ टाइटन्स तारे सीता रहान मदे हा संगर्षर रंगतान अपलेला पाहला में तो है नरे स्पोर्ट स्मूती जशक दोनजार एक विश्या चा उठ्थया राद्री मदे दूसरे फिर काच सांगला है नावा मदे साहे ताकत फटक्या मदे है दम अनि धावा मीतिल सहा कन फटका खेसला है शटकारांच राजा अनि धीब बैकवर्ट पॉइंट ला शटकार मरला अनि शॉट अवर लासल टालया वाईला चावया पंकच गोंधे साथी अनि चोथी कैच सुनिल मुकादम इजे घेत असाना पाच्वी कैच जर घेत ली तरसा मनावा लागल कियाता तैनना एकादा स्मार्टफोन डावा लागल करना शटकारा चा बाहर प्रिक्षे कैच गीताथ बरपुर पार्तोशी कस्ताथ अनि तो फटका जरापन पाहिला त जावी सचीन्द्रमेश टिंडूल कर भारता सटी सिक्सर माराईचे स्तान मदे जाउन तो बॉल विसावला नंतर जाप प्रेक्षेकाच हादा मदे याईचा तो प्रेक्षक्स बतला भाग्यावान समझाईचा इदे पंकच गोंदे चा बैटमन आहा सिक्सर हला अनि सुनि लॉट्स ओफ हाडवाग अनि अलिल्या प्रत्यक मानेवरला प्रेम कसा द्यावा अथिती देव वही संस्कुर्थी कशी जपावी ये संधीप दा भोईर सुनिल्ला भोईर अनि संदेश दा भोईर नेमेच या कासर वडवली गावाल अशिक उतात लंगोफला थोड़ीश करता साना टेनिस बॉल्ल क्रिकेट जगता दिल एक बलहाड संग वागभी स्पोट्स वागभी कुशिया मिलती नहीं कभी मांगने से मंजिल मिलती नहीं रहा पर रुख जाने से बरोसा रखना खुद पर और उस खुदा पर सब कुछ देता है सही समय आने पर अनि या माच मदे मात तुमची वेल तुमाला सुवताला बदला भी लागेल बाची लीडिंग एज अनि बॉल डिकलाज जोन मदे एक सिंगल आडोईल अनि पहले शटकाचा खे देखिल जाला समाप्त अनि एक का ओवर चा खेल पूर्ण जालान इंदर टीमची टोटल धाव फलका वर् लाग लेत शार ओवर ची माच है पच्छा का टार्गेट या माच मदे सेट के लाज आईल तो दिपेश माने ना जे चार सिक्सर मार ले होते तरचा सडी रोयल स्वाद मदुनते केपसा राइस तरचा सडी आला है तो माच फिनिश आला प्रतिक टीमचा प्लेयर सडी पार्तोशिक या चार बोल चार सिक्सर मारेल नकिस तरचा सडी है पार्तोशिक दिला जाईल मदला जादेना बुलन वही जो पिया मन भाए रोयल स्वाद चाइनिज आपकी प्यास भूजा है नेक दा अवज उन विजिट या रोयल स्वाद ला ओन साइड ला हीट मैन रोई शर्मा स्टाइल पूलन पावरफुल बॉल बांडरी लाइन चा बाहर वणडर्फुल सिक्सर वाग बीचे वाग डरकाली फोड़ तस्ताना बालकुम चा विरुद्ध जीत पड़िल खारबाव अन्चा कडू नंदू पड़िल साडिशो बेच्चा अनी नंदू पड़िल संगली बड़िंग करतो या माच मदे दूफल का वरदी धावा 22 दूसरा शटकार अला या इनिंग मदला एक मारला पंकश न कवस मदे बैकवर्ट्स को एलेकला मारला नंदू पड़िल न तया रेनाउट सा दोका होता महीती या पंकश गोंधेला अनि तयाना केला नकार बसमननदू पड़िल ला चेंडू जाहली देनी कुन डाट एक एक डाट बोल नकी इस कमबाक करून जाहल अमुल भूईर एक मोठ नाव अनि मदला जादना की मांसान विजलेले दिवे पायची नस्ता तयानी अजू बाजू छी रोशना ही देखिल पायची नस्ते जला चालाई चसतना त्याना फक्त अपल्या ओंजीटला दिवाच पायचास्तो अनि अविर चालाई चसत कुट परेंद तुम्चा धेया पोन होई परेंद अनि धेया आहे दोनी टीमचा ही माच जिंक नाचे एक एक पाउल जशे जशे तुमी पूडे टाकच चलाल तुम्चा समोर अनेक संकत अनेक अडचनी एज जातील विज्याचा रस्ता समोर दिसेल मतब पराभव देनया साथी देखिल समोर चा प्रतिस परती संगत टपलेला असेल अनि संगर्शाचा वारसा बालकुम अनी वागभी दोनी गावन ना तितकाच मोटा है कन दोनी गाव क्रिकेट सादी वेड़ेत अनि या ठाने बेल्ट मदिल दोन नामागी टीम मदे ही मैच रंगती है इमोटी परवनी ठाने विबागाचा क्रिकेट सादी राउंड विगेट लेन चांग लिया पीक के लियानी बॉल पाठावला है बाउंडरी लाइन चादी शेना फिल्डिंग दिते लाजवाब एक सिंगल चाली पूर्णा नी दोन धावा कंप्लीट के लाजादी लानी पाईचा है अंपायचा इशारा का एतो है सिक्सर की सेव आहे हाँ प्रश्णा नी अंपायचा नीर्ण है पायचा का एतो है अंपायर ना रेफर के लाएता टेकनोलोजी टीम कड़े अपले कड़े आहे निक इस टेकनोलोजी दर अपन वापर करुए आता साइपरीत लाइव पायचा हमचा कामेरा मान सुष्मा लेंक्स मदे काई टीपले अनि जावल अगेला अपलेला मिक्सिंग रूम मदे बॉल उन्चा हवेतर भरपूर दरजेदार कामेरा मान वर्क ग्रेट जोब आइट साइपरीत लाइव अनि फाइनली हाँ बॉल हता मदे अला है अनि जावी बॉल अडवला गेला अभी पाई बाउंडरी लेस पर्शेज आला है कि बाउंडरी चा बाहर उन्ट्राय केला है अनि कमिटी डिसीजन इट्स माक्जिमम अन एकडेमी क्रागिंग सीक्सर शटकार आडूल अनि जामजे स्वयन सेव गया अनि कि इस तैंचे जे इशारे एदा ते देखील प्रतेक टीम ला मान्य करावे लागतील प्रतेक बॉल सड़ी थर्ड अंपायर अपलेकडे नई है इस कैमेरामेन ला हा मोटा प्रश्न होदा की मी हा बॉल फॉलो के लाएका तर कैमेरा सोडून ते मिक्सिंग रूम मदे आले मदे करच कउत्थूख होई लमचा पूर्ण कैमेरा मान्चा ग्रेट जोब अनि थर्ड अंपायर फक्त जर अंपायर ला वाटले तरस दिला जाईली गोश्र लक्षा तसुद्या शटकाराचा इशारा ला है अनि धाउफलक सहाने पूरे जाईल 28, 28, 28, चेंडू टाकुन चाले 4, दोन बॉल चा खेड अजूनी बाकी है अनि बालकुम, वाकबील, शीस्ता बद्य संगात अनि मनों नुक्तस मनालो ना कि ये दोनी गावना क्रिकेट साथी वेडी है अनि मुडले जाते ना जो सिर्फीर होते है वही इतियास लिखते है समझदार लोग तो सीव उनको बार-बार पड़ते है अनि अन्यक वेडा इतियास वाचून देखिल न सम्पनारी पुस्तक मझे वाकबील अनि बालकुम चा क्रिकेट, राउंड विकेट खोदून काडला बॉल, बाडन पाइड मनन चेन्डूसाथ डीप मनने काव कॉर्नर ला फोल्ड अति दे सज्जे आता रनाउट चा धोका डारेक हीट कुडे देरी असा वाटन तोता हो एल्थरो चांग लाला होता मत्र दोन धावा अगदी वेगान पूर्ण कर दसाना अपपंकश गोंधे अनि नंदू पाटिल अनि एकदा टायातर वाइला चावया जोडी साडी कन 15 रंची पाटनर्शिप दोगान मदे पूर्ण होती है कर माक्शा माच्चा डाव थामला 34 वर्दी अनि तिते एक कई विकेट गिली नौती अनि या माच मदे अता तैनी रंच बनवले जवजवद 30 पहला विकेट साडी बाडिंग कर दसाना मुझे सग्या आद ये शस्वी जोडी टीम वागबी ची अनि वागबी चा अभिमाना साडी हे फलंद आज मैदाना वर्दी खेता है उगवनार्या सुर्याच अनि पल्णार्या घोडाच चीतर भिंदी वर्दी लाउन प्रगदी होत नस्ते प्रगदी करन्या साडी सुर्योदेच अधी घोड़ाच वेगाना कष्टाची दोड करावी लागते निती करतो है नंदु पाटिल पटका अथा फर्स लाया अथा विकेड मेल अनि अमोल भुईर चाखा दमादे पहली सफलता अनि 30 दावेची भागे दरी इते जाली अब ब्रेक अनि दोन शटकांचा खेदी किल जाला पूर्ण अन आफ्ट टू ओव पंद्रा पूरुनांक शुन्य शुन्य या सरासरीन 30 जावा पूर्ण जालेत दोन शटकांचा खेजस अला संपन न नी दोन शटकांचा खेदी इस धावा जाले तता परेंत दाफल कावर धीतीज पर देचा प्लार फटॉर्ण अग्टिवा सिग जी पाइच एक्टिवा सिग जी अधा भीवंदी मदेजाईल की मीरा रोडला जाईल की आज ठाने बल्ट मनन एक टीम पूड़ेगील की उद्या ही गाडी फक्त कासार वडवली गावा मदेजाईल अशे अनेक सारे प्रश्न गतवर्शी कासार वडवली आयूप शेक अनी सद्यामेदान वर्दी खेतु आए जो फ़लंदाजी सदी दाखल जाला है केतन पादिल वन आफ माफ माफ फेवरेट बॉलिंग ट्राइक वर्दी आला वीजे अमचा कारकीर्दी मदे अवर्जुन एक चोड़ा सानुबव संगेल केतन ला मी पहला होता तोजाला फर्स्ट टाइम जावी टीम बालकूम मी पहात होतो स्वरी वागभील नी तोजा नाइट मढले ता मोठी मोठी करदी अगदी कुड़िंदरी चोड़ा चोड़ा गाप मधून पहात होतो केतन पादिल चीती फलंदा जेनी ता माइदा नवर्दी तेना मालेले साहा श्रटकार तद नंतर त्यास परदेचा जालेला च्यांपियन संग वागभील माइदा नवर्दी खेतो है परिस्तिती देकी लगदी बीकड होती आजीमल अडवते चार ओवर तेविस रन होते सहा विकड़ केला होत्या तद नंतर सिक्स्टी चार टारगेट सेट केला अनि माट जिंकून दिली होती अनि समोर संग होता पारगाव अनि यस मोठी विकेट दावाला पड़ती अता खिंडार अनि शटकार अन्सा राजा मैदन अधन जातो बाहर पंकच गोंधे बैक टू डग आउट तीसर शटक सुरू जाला है अनि पहला बॉल डॉट डूसरे आप बॉल वरती विकेट अनि कमबैक करताना टीम बालकुम उनुन मनालो कि याँ दोन टीम मदे एक मोठी परवनी अता ठाने क्रिकेट नगरीला नरेश स्मूती चशक दोन जार एक वीस देत है प्रते ख्याडू या मैदानवरती सांगतो है बालकुमानी वागबीचा सिदे रास्ते मिल जाया मनजिल ऐसा कोई फसाना नहीं देखा जिसा पैसो मनजिल के उसकी जुबा पे कभी बहाना नहीं देखा युही काट के जिन्दगी तो रोज मरते हा लाखो बदल दे परिबाशा जो जिन्दगी के कमजोर दिलों में ओ कभी इरादा नहीं देखा अनि या मैच मदे इरादे तर जाहिर केले दोन ओबर मदे ती सल्या अनि अत्ता इरादे स्पश्ट करतो है बॉल विजय है कि ना विजय अनि जिंक उन दाइचे तीम बाल कुमला चांगला कमबाक आधी विकेड में आली दुसरा ओवर चा लास बॉल वर्दी अमोल भोईर ला अनि ती विकेड होती नंदू पाडिल जी अनि या विकेड चा दुसरा बॉल वर्दी विजय न बात केला पंकर्ष गोंधेला स्टाइकर एंडला फलंदा जी सट्डी सर्जा जाला है बास्मन रोमित अनि रोमित साथी पैलास बॉल फटका दर चांगल होता मद खेला है डिकलर जोन मदे अनि एक रन आड ओल टीम चा टोटल मदे अनि एक रन संग पुडे सर्केल एक तीस थर्टी वन या अकड़ा वर्दी एक तीस थावा गुंताली के वर्दी लाग लेत अत्ता परेंद प्रहितन करावे लाग तील धावा रोकने साथी अड़ेकिंग फल्डिंग सद्य सजवली के लिए चर्जा केली जाती है बॉल वीजय सोबत की कशा प्रकरेर रोकल जावा वाग भी टीम ला बर्बूर दमदारी मैच है अनि या मैच मद आता प्रतिष्टा सनमान बक्चे दहाते पंदरा वर्ष जे वईभाव कमवल है जे लोकी कमवल है ते सगल कही ते पनाला लागले दो बाहेर एतो शट्कार बासमन रोमिट्चा बैट मनन चांग ली बाडिंग करतो रोमिट्치 म elaborरोमिट्टी मोबाइललन रोमिट्टी लागली की प्रतेकाचा जिव्बाफ सा खासावी सोथ हो तो अनि रोमिट्टी बाडइङ लागली की बॉलर ला तो रोमिग जोन मदे टाक तो अनि या शटकार्थे चा बाट मदून अले अनंदर संग पुन्ना एक दा फ्लाय होतो है 37 वेगान धा अफ्वल का वर्थी धावा बन्वाद साना वागभी स्पोर्ट्स वागभी बॉल तयार बॉलिंग माक वर ओब दे विकेट पुन्ना एक दा अनि हा बॉल देखिल सा इल सलेक्ट सा दूसरा आका शदून बॉल खाली एतो है अनि अगदी धगला बुक्की मारून बॉल सीमा पार साधावा बैक टो बैक दूसरा शटकार ग्रेट नॉक 43 त्रेचाई साव अधा उफल कावर अनि मेगा दा गोंदे देखिल माच सा अनन्द गेता है तैना देखिल आमी इन्वाइट करतो है नरे स्पोर्ट चा वदीन संदीब दा भोई रेंचा वदीन यापन मंचा वर्दी आपल देखिल हार्दीक स्वागत है अज वागभी अनि बालकुम मदे नकीच करिफ्यू लागला प्रहित्तेक बॉल वर्दी प्रिक्षेकांच उदंड प्रदीसाद या माच मदे है पहला मिद्वयमाद सद्या हावी ठर्दाद बॉलोस वर्दी वागभीचे बासमन गुलंद स्तयार ओवद विकेट इदे लाइन अता पहवी लागेल अनि हाच चेंडू मातर डावस्टीक्षा बाहर आनि पुर्णा टाकावा लागेल एक्स्ट्रा रन लेंड बॉल होता पडलेन ता बोडी लाइन शरीर अवर्थी अनाय चा होता स्वींग करता साना जो टप्पा जी पिजिंग हवी ओती जो स्वींग हवा होता तो जास मियाला नहीं तेमें वाइट बॉल अला इदा बाच्ची वर्ची केड़ा प्रतेक्षनक्षनला वार पलट वार इदे साथ तेन सुरूज या मैदान वर्थी एक रन अधा आडुल टीमच़् टोटल मदे अने एक रन चा मद तीन तीन शटकांचा खेजाला संपन अन आफ्टर थ्री ओवर्ड चीत्र मदर एकच्छ पहिला और मादे 15 दूसरा और मादे 15 तीसरा और मादे 15 माजी तीन ओवर्ड पंचे जाहिस दूता सटक 15 रन चे यह 21 पन्नास या अकड़ाचा खाली ठेवलाज आवजेने कोरुन चेस करताना तेरा ते चवदा परेंद सरासरी टीम वागबिल ठेवेल अनिती पार करनेची ताकद नकिस तेनचे फलंदास ठेवतील कान माक्चा माच मदे ते चीतर अपन पाहिल फलंदास दीपेश माने प्रिटेश जोशी नावाचे देखिल वादल बालकुम गावा कड़े क्षना आत मैदान वर्थी अलान अंतर अगदी एका द्याहा खवलेला समुद्रा सारका जो सगी स्वापन उद्वास करनेची ताकट थेवतो तमाई या माच मदे दूसरा सत्र देखिल तितकच घात कसरंगिल तीन ओवर पंजे चाईज निरनाक शड़क बॉलर अविनाश पहिलास बॉल अविनाश सा अनि अविनाश समुद्रेखिल एक धूम धड़ा का अनि एक धमा का बॉल बाउंडरी लाइन जाब बाहेर एक अटप्या वर्थी सी मारेश बाहेर चार दावा जोगार चारन 49 ठामबत नई है वागबी संग अनस्तोपेबल बाड़िंग करताना अनि मगाशीच अपन मक्षा माच मदे मनालो कि मक्षी तीन रातर कोन विस्रेल रेड आर्मी 5 star 5 मदे आली पहले दिवशी विशा लेलेवन मीरा रोड नेक्स दे गावदेवी अंजूर रेड आर्मी 3rd SD केवनी रेड आर्मी अनि आज पुन्हा एक दा रेड आर्मी दोकैची वाजवती ए घंटा अनि या नंतर जावी नरे स्पोर्ट्च चशक होईल कदा चीत ड्रेसकोट शिवन्या साथी प्रतिक टीम पेमेंट घेवन आधी एल एडवांस न्दी भोई रेंचे कड़े कि अमाला हाल लाल रंग हवाई अनि फॉलन दास बात शटकार चुकार साथ तेन खेय ध्राईला मदा फाइनली क्ली बोल्ड अलिवाज ट्रीफ होता सना बल्स आंड ग्राउंट अन्पासमन बाक्तु दग आउट लास्ट येर ब्लू कलर अपन पहिला होता जास्त जास्त अंधीम तप्या या प्रिक्षक आचा आवाज अमादे दम है परद्या वरुन मागे वाईचा प्रिक्षक प्लीज परद्या वर्दी हाथ कीवा पाय कीवा तुम्ही बसू नका परदा सोड़ा इसा अस तैंक यू टीम छी टोटल एक कुन पन्नास एक कुन पन्नास वर्दी विकेट डेकिल म्याली है टीम गाउदे भी बालकूम ला अनी बाद जालेत फलंदाज रुमीत अनी केतनला स्ट्राइक कदीम यल या कड़े लक्ष पुर्णा वागबीचा लागले अनी तला जस्त जस्त लाम टिवनेचा प्रेटन देखिल केला आजातु है तो मझे स्टीम बालकूम चामा दमातु है एक सिंगल कम्प्लीट केली जाल दोंदरंचा प्रेटन आहे अनी आता धोका कलेक्तर साला हुता बॉल यस्ता परत खेऊन गेले नहीं अनेक सिंगल केली जातीय पूर्णा अनी स्ट्राइकर एंला लाग केतन पाडिल वाट अपलया माक्चे अनेक वर्ष वागबी क्रिकेट गाजवन्याची मनातली जिद्ध अनी माक्चे अनेक वर्ष वागबी ची रन मशीन मनुन केलेले केतन पाडिल न खेळ हे मात्र वागबी गाव कदीच विसरना नहीं भरत पाडिल अन्टर गड़ून बालकुम सादी बस्त विसर अपला देखेल मना पुर्वकार्दीक स्वागत जवन्द पाडिल कहीं मत्वाचे मासेज अमचा परन्द जरूर पोजवतात अतिशे चांगली स्कोरिंग ते करता है राउंड विकेट खोद उनकाडला बॉल म अन्टिदे जाली मिस्फिल्ड अनि दोन धावा सहज पूर्ण सालेत अनि टीमची टोटल जाली है 52 अनि या डावा दिल अजुनी दोन शिन्दून चा खेल इदे शील्ड लेक है दोन बॉल चा खेल अजुनी बागी बॉलो तयार इथे लाइन जांगली है पडलला अन्दर चिन्दू अगदी खाली रायला है बॉल नि गुन्जा तो इथे डॉट केतन पडिलला केला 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 है बीट अनि अन्दीम बॉल अता बागी है जी चर्चापन कर तो तो 51 न परंद जर बालकुम न थामबवला त अन्दीम बॉल अलंग्द कारपेट इन्फिल मदे थोड़ी शी मिस्फिल सिंगल जाली है पूर्ण अनि दोन धावा सर्च कंप्लीड जाले अनि टीमची टोटल फलकावर्दी जाली है 54 चोपन धावा अनि पंचावन रंच लक्ष या माच मदे पार कराईच तमचे समाल लुचक श्रजाद शेक अपन रिपोर्ट कराईचे कमंटरी बॉक्स मादे चार ओवर्चा खेज ला रंच लाए देता अपन धे चोपन न पंचावन रंच टारगेट है तर श्रजाद शेक अना इन्वाइट करतो आपन यहेचे कमंटरी बॉक्स मादे झाली कमंटरी बॉक्स मादेट करने गखने रंच जाए थिए सुटमा सथी लाइट भेंचे । लाए यहेझ स्वस्वस्व झाल झाल तो उदेचा ड्रॉ आमी तुम्चा परंद पोच्छो तो है पहली स्माच रंजी स्पोर्ट्स का सर वडवली वरुद काली का मदा स्पोर्ट्स का सर वडवली जयानुमान स्पोर्ट्स ओळा विरुद विरुद राजाभा स्पोर्ट्स कोई वडवली वरुद पोच मात्रा स्पोर्ट्स भाइंदर पाड़ा तद नंतर मोहन मास्टर्स मोगर पाड़ा विरुद संजु 11 का सर वडवली जयानुमादे उद्या या रात्री माचेस रंगता ना अपलेला दिस्थिल् पंचावन धावेच सलामीची जोडी मैदाना वर्दी उदर दिया भावेश माने भावेश बारिया अनि तेचा जोडी न प्रिदेच जोशी अला है पंचावन धावन धावेच सलामीची जोडी मैदाना वर्दी दाखल जाली है एउड संगल टीम बालकूमला लवरों से डरकर नुका कभी पार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती नन्नी चीटि जब दाना लेकर चलती है चड़ती दीवार उपर सोचो बार फ़ी सलती है मन का विश्वास रगो में सहाज बरता है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना नहीं है करता comprar अकेट उसकी महनत कभी बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की, कभी हार नहीं होती, तार्गेट डफिनिटली मोठ है, मैं तर प्रिटेश जोशी नाव कुटे छोट है, अनि तया नावाला साजे सालोगी काला साजे साखे, तला या मैच दर्मा यहन इदे नकीच करा वाला गिल, 55 चा टार्गेट ता माच सुरू होईल दोनी टीमला बर्बू सरा शुबेच्छा अनी सामना जवी मैदाना वर्धी रंगेल तवी कोमेंटरी बॉक्स मदे नकीचा पन ऐकू मुम्राचा एक वल्वेट वोईस एक तालेंडेट कोमेंटेडर शेजाच शेक एना अनी 55 चा लक्ष पूर्ण करून बालकूम विजाचा जिन्दा गाडेल की 55 धावा डिफेंड करून ही मैद जिंकेल तो मंजेच वागबी स्पोर्ट्स वागबीर करून, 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 ही मैद थालेंगेंट करून प्र Warsaw Rev.1 using the country मैं करून, म Kannuaese-वार बाल cure झ् Yakून, करून, कर दो, करून, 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 again करून, करून, कर भाडेंगेंगे झाह बोच्त, कर दो कर दो कर दो लक्ष रखा गया है 55 रणों का 55 रणों का पीछा करने के लिए सलामी बल्ले बाजी की जोड़ी विक्टो के बीच में प्रवेश करती हुई भावेश और पीदेश जोशी पहली उवर लिगा तयार गेन बाज चेतन पहली गेन दिस इस ब्यूटिफुल डिलिवरी बिल्कुल फ्लाइटिट गेन थी यॉकर में कनवर्ड हुई और गेन रही डॉट के रूप में तारिफ करनी होगी भावेश की कि गेन दोको बिल्कुल उन्होंने भाप लिया था और अंतीम और आकरी वक्ट पर अपनी विक्टो को पूरी तरीके से कवर करते हुए अपनी विक्टो क बचाया गेंद रही डॉट के रूप में अच्छी गेन का सम्मान किया है गेंद पहली डॉट के रूप में हुई है इस तरीके हिसे गेंबाजी की शुरुआत करते हुए गेंबाज चेतन चेतन के अगली टिगेंद मीस टाइमिंग सो गेंद हवा में है तीन खिलारी को फिल किया जा था विक्टो के बीच में दॉड लगी दो रन दॉड कर पूरे किये दोने ही वल्ले बाजों ने अच्छी अच्छा ताल मेल अच्छा कॉमिनेशन जरू देखने मिलता हुए अगली गेंद ते इस्तरार गेंथी आउट अब दॉड स्रम कट किया था लग ब्रेक गेंथी कती के साथ साथ कट का जो मिशन था उससे पहले ही भाब लिया बल्लेबाज भावेश ने और महज गेंद को दिशा दी कलायों का अच्छा उपयोग किया पॉइंट के शेतर में गेंद को फिल्ड किया गया गेंद एक रन के लिए कनवर्ड हुई एक रन से जादा कुछ नह बिल्कुल फिल्डिंग में थोड़ी से तब्दीली करते हुए गेंद बास चेतन एक खिलाडी मिड्विकेट के शेतर में है एक खिलाडी डीप लॉगाउन के शेतर में है लक्ष 55 रन है तीन विक्टों के नुकसान के बाद ताबर तो बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबा कर तयार होंगे फिर से एक बार बॉलिंग मार्क पर बॉलिंग ट्रैक पर चेतना पाठिल अनुभाउस से भरपूर गेंबाज है अच्छे टप्पे की गेंबाजी जरूर करते है अगली गेंग गती में मेंशन किया था रीट कर लिया गेंदा तीवी डी बैक्स कवर बाउ के शेतर में रिवस में भी सिक्स देखने मिला लेकिन जो आमीर दाफेदार ने जो स्टोक जड़ा था मीरा रूट के वंडर बॉय ने वह स्ट्रोक काभीले तारीफ था वह स्ट्रोक की नजाकत कुछ अलगी थी लेकिन चलिए चारण मिला है इस बार प्रीटेज जोशी ऑ बल्लेबास प्रीटेज जोशी उनके पाले में डाले गई ये गेंथी उस्वर किया प्रहार गेंग गई आउट अफ़ दापार्क चेरन देखे रिक्वेस्ट है मिल्विकेट पर जो दर्शक परदे के अंदर आकर बैठे रिक्वेस्ट है कि प्लीज यह आप लोगों का ही टूर्णामेंट है प्लीज बैक्साइड चले जाए रिक्वेस्ट है आप लोगों से लेक्साइड में जो दर्शक परदे के अंदर आकर बैठे हैं बाउंडरी लाइन के पार उनसे बिनंती करेंगे कि प्लीज आप प्लीज बाउंडरी लाइन के पार परदे के बैक्साइड बैठे जरूर चेतन के अगली गिन प्रितेज जोशी फुल टॉस गेंती रडार मे आई कोई खिलाडी मौजूद ने गेंजाती भी सीमा रेखा पार यह आता हुआ एक और चार चारल स्कूर जा पहुचा है सतरा रन पहली ओवर में लूट मचा दी है चेतन की ओवर में सतरा रन लूट लिए बिल्कुल मैं रिक्वेस्ट करूँगा मोहन गुल्ले साहिब आना है आपको मंच के ओपर आपका हर्दिक सौगत सु स्वागतम नरीश यसमिती चशक दोहजार एकीस फॉर्टी प्लस वागबिल के एक लेजेंट मोहन गुल्ले साहिब सु स्वागतम चलिए मैच अभी वी ओन है दोरों ही टीमें एक दूसरे के साथ जद्दो जहत करती हुई यस फिल्डिंग उने टीम टाइम वेस्ट नहीं करना है प्लीज ताबर तो फिल्डिंग सेट करें वागबिल टीम रिक्वेस्ट है आपसे टाइम के मामले में जो समय दिया गया है उस समय के अनुसार ही आपको अपनी चार ओर की समाप्ति करनी है मैच की स्थिति कनवर्ड होती हुई अट्रा गेंदे बची है जीत के लिए 38 रनों की जरुरत गेंबाज नए गेंबाज के रूप में आएंगे नंदू पाटिल अच्छी बल्लेबाजी की अब गेंवाजी किस प्रकार की करते हैं देखने वाली बात होगी जरूरी एक अनुभो से भरपूर के लाड़ी किसे कहा जाता है 40 प्लस में कनवर्ड हो चुके हैं वागबील की ओर से 40 प्लस क्रिकेट खेल रहे हैं नंदू पाटिल और इस वक्त अपनी गाउं की ओर से आए हैं गेंबाजी की जिम्में दारी लेकर दूसरे ओर की नंदू पाटिल बॉलिंग ट्रैक पर लेकिन सामना करने के लिए तयार होंगे भावेश और बात करें प्रितेश जोशी की तो हर एक गेंद पर बड़े हिट के धनी के लाड़ी इस वक्त बल्लेबाजी करते हुए नजर आए प्रितेश जोशी तीन गेंदों का सामना किया 14 रन का इनका इशारे लेकिन चलिए गेंद रहीगी डॉट के रूप में यह सर इस सीजन में काफी अच्छे फॉर्म में है नंदू पाटिल बिल्कुल पर्फेक्ट ऑल्राउंडर की भूमिका की निभाते हैं वाग्बिल टीम की ओर से प्रितेश जोशी और बात करें भावेश की तो ये दोनों खिलाडी इस सीजन में सबसे ज़्यादा फॉर्म में बहु बली की लाड़ी बड़े हिट लगाने वाले धनी की लाड़ी ये दोनों ही विक्टो के बीच नज़र आते हुए इस बार बड़ा हिट आउट अब दपार्क शटकार क्या बात है डीप लॉग ऑन बाउंडरी के पार गेंट ट्रेवल होती हुई नज़र आई गेंट छे रन के लिए कनवर्ट हुई बिलकोल डे बिलकोल नाइट नाइट की अगर बात करें तो सेकेड नाइट में तेवीस रन भी मुश्किल हो रहे थे बिलकोल आज रन देखिए बरस रहे हैं बिलकोल खार्मेट जरूर चेंज होता हुआ नज़र आया बल्ले बाजों के लिए आज विकेट साथ देती एक रन मिलेगा एक रन से होना पड़ेगा संतुस्ट स्कोर आगे बढ़ता हुआ स्कोर बोट पर इस वक्त स्कोर दर्शाता हुआ 24 रन जीत के लिए बची वी गेंदे है शेश हिस्से में 15 और 31 रनों की जरुवत 15 गेंदे 31 रन 15 और 31 का ये मुकाबला इस वक्त नजर आता हुआ इस बार घुटना टेक तमाशा देक नाम है प्रीते जोशी गाव है बिल्कुल गाव देवी स्पोर्ट्स बालकुम बालकुम का ये खिलाडी अपने बल्ले से आग उगलता हुआ बिल्कुल आटेकिंग बल्ले बाजी क्या तावर दो बल्ले बाजी इसलिए तो इस खिलाडी को मिस्टर परफेक्ट कहा जाता है क्या तावर दो बल्ले बाजी कर रहे है अगली के नंदू की एक और बड़ा हिट लगाने की कोशिश मौका है पंकज गोंदले कैच के नीचे खूबसूरत कैच विकेट का बता होता हुआ लगता हुआ इस वक्ता बड़ा जटका प्रितेश जोशी इस गॉन क्या बाद है मैं रिक्वेस्ट कर दूँगा देखिए पर दे को छोड़ देना है आप इंजोई करिए नो डाउट ये प्रतियोगीता आप लोगों के लिए रखी गई है आप जरूर इंजोई करिए लेकिन जो परदा है उसे छोड़ दीजे प्लीज ये बाउंडी लाइन के बाहर रहकर आप जितना इंजोई कर सकते हैं इंजोई करिए बिल्कुल विकेट गिरा है जरूर विकेट का पता हुआ है और बात करें तो पहला विकेट गिरा है तीस रन पर जिस तरीके से मेरे साथी स्कूरर जैवन तपाटिल गोल्डन फिंगर ओला मुझे बताते हु कि इस वक्त तीस रनों पर भी वागबिल का ही पहला विकेट गिरा था उसी तरीके से तीस रन पर ये पहला विकेट गिरा है न्यू बैट्समेन आए है दिपेश दिपेश और भावेश की जोड़ी विक्टों के बीच में क्या कमाल कर पाएगी इस लक्ष को पार कर अपने पकड़ बना पाएगी क्या होगा देखेंगे जरूर बची हुई गेंदे हैं हिस्से में 11-13 और 13 गेंदों में जीट के लिए 25 रनों की जरुर्वट पिल्कुल रोइल सॉट की तरस से दिपेश जो आपके लिए गफ टैम पर रखा हुआ था स्पेशल डिश आपकी आचू की है आपको कलेक कर लेना है मैच की समाप्ति के बाद दिपेश रॉयल स्वादर की ओर से ये गिफ्ट हैंपर था और ये गिफ्ट हैंपर आपको मिलेगा जरूर अगली गेंद लेकर तयार होंगे नंदू फिर से एक बार अपने बॉलिंग मार्क पर इसी बीच ये गेंद आउट आप दो ऑफ्स्रम गेंद को रखा था बिल्कुल केला गया स्ट्रोक लोग ओफ के शेत्र में वहाँ पर रोमीत डाकी मौजूद खरात्रो और दौण कर दो रन पूरे किये बिल्कुल एक एक रन इंपोर्टेंट है ये चीज़ को प्रूफ करते हुए सभी वागबिल के खिलाडी गलत रो गलत हैंड चूज किया रन मिले हैं दो स्कोर कनवर्ड होता हुआ मैच की सीथी आचुकी है बारा गेंदे तेवीस रन बारा तेवीस का ये मुकाबला इसके बाद अंतीम और आकरी मुकाबला खिलाया जाएगा बिल्कुल आजाद 11 कोल्चेत विरुद्ध विनिंग टीम वो कौन सी टीम होगी जो अगले दौर में भीड़ेगी यहां पर ज जन भव्य नियोजन शांदार जांदार धमाकेदार कासर वडोली की जत्रा सीजन फोर मानेश्री संदीव जी भुईर सापके मांग दर्शन में इस टूर्णामेंट को सजाया और सवारा जाता है महादी बढ़िया तरीके से लुक दिया जाता है सबसे पहले साल बर वो हर ऑजए क्षि passions करते हैं वहाँ के डेकोरेशन को देखते हैं वहाँ के लुक देखते हैं उसके बाद अंतिम्हवराकरी वक्त पर जब वो तूर्णामेंट Karty तो हर एक कमी को वह पूरा करने की कोशिश करते हैं उसी तरीके से इस वक्त हम देख सकते हैं वाइट लाइड आजकल दुदिया रोशनी फोकस के यलो उजाले में खिला जाने वाला ये नाइट का टूर्णामेंट नहीं है दूस्तो इस वक्त अगर आप ग्राउंड पर हो तो आप देख सकते है वाइट लाइट का इंतिजाम किया गया है ग्राउंड को नाइट की जगा डे में कंवर्ट किया गया है इतनी जादा रोशनी के बॉल बल्लेबास को फुट्बॉल नजर आए इस तरीके का आयोजन इसे कहते हैं आयोजन करना और एक बहतरीन टूर्णामेंट को सक्सेस्फ पंकज गोनले गेन बाजी की कमान पर पहली गेंद बिल्कुल शॉट मिडविकेट पर गेन को फिल किया गया स्ट्राइक को रोटेट किया है भावेश ने स्कोर थोड़ा सा आगे बरता हुआ मैच की स्तिती कनवर्ट होती हुई 11 गेंदे बची हुई है जीत के लिए 22 रनो गेन बाजी के जोहर यहां पर भिखेरेंगे क्योंके इन से आशा और उमीदे जान सव संपनों में जान होती है पंको से कुछ नहिं होता दोस्तों होसलों में उड़ान होत्य है इस वक्त जū favors आधा Miles ना हाय गरे के वही टीम जीत का दर्शन करेगी बिल्कुल पंकज फिर से एक बार सज्ज्ज होंगे अगली गेंद पंकज लेकर सज्ज्ज होते वे अपने बॉलिंग मार्क पर सामना करने के लिए तयार है लेफ्टेंड बैट्समन आउट अप्स्टम पीचिंग तोड़ी सी खराब अंपायर का इशारा आता हुआ वाइट बॉल अत्री की रनों में एक रन जुड़ता हुआ अगर पांच गेंदों में स्रिफ और स्रिफ साथ रन कर्च किये तो दो हजार की ना मिराची इस बार ये गेंद रही डॉट के रूप में इस ब्यूटिफुल डेलिवरी नो डॉट टपा काने के बाद थोड़ी सी कट करती हुई गेंद बल्लेबास को जरूर अश्य चरित करती हुए गेंद और डॉट के रूप में अगली गेंद लेकर तैयार फिर से एक बार गेंबास अपने बॉलिंग मार्क पर इस बार बड़ा हिट और ये चेरन वह हो आज के दिन का सबसे बड़ा हाइलाइट खरा फिलिंग क्या स्ट्रोक केला था कैस थी लेकिन हातों से कैच टकर बाउंडरी लाइन के पार गेंद काफी समय था लग के हवा में और उसके बाद देखिए दर्श्यक में होड़ मस्ती हुई और यहाँ पर खरा फिल्डिंग का परिणाम गेंद आउट अउट अफ द पार्क ये मैच का टर्निंग पॉइंट हो सकता है यह मैच में वापसी के संकेत हो सकते हैं टीम गाव देवी स्पोर्ट्स के बिल्कुल का जाता है ना कि ना संगर्श ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में थम जाते हैं बड़े से बड़े तूफान आग लगी हो सीने में उस तरीके का द्रिश्य जरू देखने मिलता हुआ छे रन मैच का सिच्वेशन चेंज नोगे बची हुई है जीत के लिए पंदरा रनु की जरूद अगली गेंद लेखा तैयार नोगे जीत के लिए पंदरा रनु की जरूद इस बार गती में मिश्रण किया था जूरदार अपील अपील को नकारा है जरूर यहां पर अंपायर ने लग भी फूर के लिए जरूर अपील की गई थी मैच का सिच्वेशन चेंज होता हुआ अट गेंदे जीत के लिए 14 रनु की जरूद अट गेंदे जीत के लिए चाउदार रनु की जरूद इस बाट टॉपेज एक रन के लिए निकले हैं जरूर डारेक हीट करने की कोशिश जरूर की गई थी लेकिन एक रन से होना पड़े का संतूष्ट एक रन से ज्यादा कुछ नहीं बिल्कुल मैच का सिच्वेशन है साथ तेरा अब किसका साथ किसके साथ होगा साथ गेंदे तेरा रवन साथ गेंदे तेरा रवन साथ तेरा अगली गेंद इस बार फूलें गेंथी और ये गेंद रही डॉट के रूपे अब टेंशन अब बड़ा वाला टेंशन जह अब बिल्कुल एप घंदे 13 अरन मुश्कील की घड़ी है और विल्कुल का जाता है नैकि मुश्कील के कैच जो चूटा है वो कैच नहीं वो मैच का द्रिश्य चेंज करने वाला सिच्वेशन था गाउदेवी के दिलों की धड़कने तेज हो चुकी थी और दुआएं वागबिल के दर्शकों के अगेंस थी और छेरन जो मिला है वो याद रहेगा साल भर चर्चा होगी जरूर उ अगर वो कैच पकड़ दिया जाता थो क्रिकेट इस वक्ता सिच्वेशन होता 19 रन मैं रिक्वेश करूँगा यल्लो टीम जो खड़ी है आजाद 11 कोल्षे थोड़ा पीछे हो जाना प्लीज सागर थोड़ा सा पीछे होना है बाउंडरी के पार थेंक्यू क्यू क्यू बिल्कुल काफी लोगों के सरवे जरू दरद हुआ होगा कैच चूटें के बाद दिल में भी और सर में भी मैच छेगे दे तेरारन मनोच पाटील ओन बालिंग मार्क पहली गेन बड़ा हिट आउट अव्ट प्रपार्क नाव है भावेश मने भावेश यह सर लासिकल सुक पहली गेन का स्वागर चेरन के साथ अब यहां पर वागबिल के जो समर्थक है उनके बीच सन्नाटा चाया हुआ और गाउदीवी स्पोर्ट्स का जो खेमा है वो जश्न मनाता हुआ बिल्कुल है क्रिकेट है दोस्तों इसमें कभी हार तो कभी जीत है लेकिन क्रिकेट है हमें हसाता भी है रूलाता भी है लेक दरम धरम बिल्कुल माना जाता है क्रिकेट है वही क्रिकेट इस वक्त चलता हुआ हर एक टीम अपने गाउओ के नाम के साथ खेलती हुई गाउओ की शान के लिए खेलती हुई इस वक्त मैच और है गाउदेवी स्पोर्ट्स बालकुम वर्सेज वाक बिल इस बार बढ़े इस वक्त हिस्से में चार और जीत के लिए पाच रनों की जरुवत पाच रनों की दरकार चार पाच का ये मुकाबला नजर आता हुआ मनोच पाडिल टीम कैप्टन सरदार के उपर जिम्मेदारी ये बड़ी वाली चार गेंदे पाच रन मैच किसकी तरफ जुकेगा इसी पीच ये गिन इस बार आडे बले से कहले की कोशिश ये जाती भी मिडविकेट के शेत्र में दोरन के लिए निकले है जरूर और यहाँ पासुदत रो और विकिर का मता हो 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 आफ टेंशन अब बड़ा वाला टेंशन गाव देवी स्पोर्ट्स टीम की दिलो की धनकने ते न्यू बैट्समेन रोहित दिपेश के पास स्ट्राइक है जरूर रोहित की जिम्मेदारी बड़ेगी मैच का सिच्वेशन चेंज होता हुआ तीन गेंदे बची हुई है तीन गेंदों में जीत के लिए चार रन की जरूरत तीन चार का यह मुकाबला रोहित न्यू बैट्समेन विक्टो के बीच में प्रवेश करते हुए बिगुल बैटरीन मैच मैच की स्थिती है तीन गेंदे चार रन तीन चार का यह मुकाबला सब को किया है विचार करने पर मजबूर तीन चार तीन गेंदों में चार रन एक तरफ वागबिल तो दूसरी तरफ बालकुम फासला थोड़ा ही है लेकिन जंग बड़ी है जारी इस वक्त तीन गेंदे शेश चार रनों की जरुवद गेंबाज मनुज पाटिल की यह गेंद ओहो हो गेंद रही डॉट के रूप में गेंदे होगी डॉट तो होगा टेंशन एक टरफ भगवा कलर तो एक टरफ लाल कलर यह लाल कलर लगातार टॉप त्री टीमे तॉप इने वाई में जाने वाछी तीन दो चार का मुकाबला अब आप अंदर से या बाहर से बिटिंग लगा सकते हैं टेबल के नीचे या उपर से पकड़े गए तो कुछ समय के लिए अंदर लेकिन मैच पैसा वसुल इससे कहते हैं मैच तमाम जो दर्शक आये हैं इस मैच का आनंद ले और जो यूटूब पर इ इस मैच का आनंद ले रहे हैं और मैच जीतेगा कौन इसका फैसला ये दो गेंदे बची हुई करेंगी दो गेंदों में चार अंकी जरूद स्टैटेजी प्लानिंग जारी है मैं रिक्वेस्ट करूँगा क्रिकेट थोड़ा सा फास होना जरूरी तमाम जो दर्शक आये है ये सस्पेंस को कनवर्ट करना चाहते है रिजल्ट के रूप में ये इंतिजार कर रहे हैं ये आपके चाहने वाले खिलाडी है ये चाहते हैं कि मैच का रिजल्ट तावर तोप मिले मैच अभी भी दोनों ही टीमों के बीच बिल्कुल दो गेंदों में चार रन फिल्डिंग की विवर अचना देख सकते हैं डीप मिडविकेट एक खिलाडी डीप काव कॉर्नर डीप बैकवर्ट स्कार लेग इस तरीके से फिल्डिंग को सेट किया है गेन लेकर सज्जे होते हुए अपने बॉलिंग मार्क पर सामन करने के लिए तयार दिपेश और यहाँ पर मौका है कैच का और यह खूफसुलत कैच ओ हो हो आप टेंशन एक बॉल चार रन सागर पाटेल क्या कैच पकड़ा है कैच नहीं इस किलाडी ने मैच पकड़ा है अब बड़ा वाला टेंशन क्या मैच है क्या वादे सागर पाटिल आपके लिए 200 रुपे की ना मीराशी अनिकेट यह साहिल मने रा अभी वी दिल पर हाथ रखकर खड़े हुए हैं क्या होगा क्या नहीं होगा एक बॉल चारन एक बॉल में चारन की जरूरत वाड़ा मैच क्या वाद है एक बड़ा हीट इतिहास रच सकते हैं बल्लेबाद रोहित एक बॉल अगर डॉट होती है तो वाग बिल के वाग इस मैच को अपने पंजे मिले सकते हैं मैच मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूँगा तमाम जो दर्शक है बाउंडी लाइन के पीछे रहें प्लीज कुशल मुमेंट है तफ मैच है एक बॉल चारन एक बॉल चारन की जरुवत अगर तमाम जो दर्शक इस मैच का आनंद लेने ग्राउंड में आये हैं उन्हें ये मैच पसंद आई हो तो एक बार जोरदार तालिया इस मैच के लिए अगर जीतती है एक बॉल जीत के लिए चारन की जरुवत एक चार का ये मुकाबला लोगों को किया है जिसने विचार करने पर मजबूर ये है एक बॉल चारन वोड़ा मैच एक बॉल चारन इसी बीच मेरे खाल से रनप में तोड़ी सी चूक जरूर क्या यहाँ पर सिच्वेशन चेंज होगा विलकुल एक बॉल चारन की जरूब चारन सरूरत मैच का सिच्वेशन नजर आता हुआ इसी बीच मनोज पाटिल अपनी गेन लेकर बॉलिंग मार्क पर इसी बीच ये गिन ओहो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त एक बॉल चारन की जगा अब एक बॉल तीन रन वाइड बॉल वाइड बॉल इस वक्पे वाइड करना यहने तमाम जो दर्शक है उनके दिलों की धनकने तेज करना होगा एक बॉल चार रन का ये मुकाबला एक चार का ये मुकाबला अब एक तीन पर कनवर्ड होता हुआ एक बॉल तीन रन मैच में अभी भी रोमाच बाकी है पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त इस वक्पे वाइड करना यह टेंचन हो सकता है क्या होगा बिल्कुल तमाम दर् तीन रन एक तीन का ये मुकाबला इस वक्त अगर बल्लेबाद रोहित की दिलों की धड़कने देखी जाएं तो हाइट बीट इनकी काफी फास्ट होगी उसी तरीके से मनोच की दिल की धड़कन देखी जाए तो इनकी भी हाइट बीट काफी फास्ट होगी टेंशन भरा मैच एक बॉल तीन रन की जरुद इस मैच को जीत में कनवर्ट करने के लिए अगर एक बॉल में तीन बने तो आज के दिन के हीरो इसी वीच ये गिन और इसी के साथ टीम वागबिल ने इस मैच को जीत लिया है कॉंग्रूचुलेशन वागबिल वेल डन वेल प्लेट चलिए सेलिप्रेशन बात में मनाना है टॉस के लिए आना है तापर तो टाइम वेस किये भीना प्लीज कि रिर थात्यम सेलिल बात यक की ब quiereब का कि फिएक है को ये ने